हेलो क्लास फर्स्ट, आज आप मैथ में स्टडी करेंगे Chapter 8 Addition. ओके, तो यहाँ देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, ऐड बाय काउंटिंग फॉरवर्ड, यानी आपको काउंट करके ऐड करना है। यहाँ देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, 16 प्लस 4 इक्वल टू क्या आएगा। ओके, तो 16 के बाद क्या आता है, 17। तो आप पहले क्या करेंगे, 4 कॉलम ड्रा कर लेंगे ऐसे। ओके, 4 बॉक्स बना लीजिएगा। तो 16 के बाद क्या आएगा, 17, देन 18, देन 19 और देन 20। तो इस बॉक्स में आप क्या राइट कर देंगे, 20। ओके, ऐसे ही सेकंड क्वेश्चन देखिए 17, 18, 19 एंड 20। ओके, तो आप बॉक्स में राइट कर देंगे 20। देन 15 प्लस 5, तो काउंटिंग करेंगे 15 से 16, 17, 18, 19 एंड 20। तो बॉक्स में क्या राइट कर देंगे आप, 20। ओके, थर्ड क्वेश्चन 14 प्लस 4, तो 4 बॉक्स आप बना लीजिएगा, उसके बाद काउंटिंग करिएगा, 14 से स्टार्ट कर दीजिएगा, 15 से, 15, 16, 17, 18, तो बॉक्स में आप क्या राइट कर देंगे, 18। ओके, ऐसे ही नेक्स्ट यहाँ पे क्या है, 26 प्लस 3, तो आपको 3 बॉक्स बनाने हैं। तो 27, अ, 26 के बाद क्या आता है, 27, 28, 29, तो बॉक्स में आपको क्या राइट करना है, 29। Okay, then find the sum by counting forward, यहाँ पे भी आपको काउंटिंग करके ही बताना है। तो देखिए क्या है, 92 प्लस 7, तो इसके लिए आपको 7 बॉक्स बना लेने हैं। तो 92 के बाद क्या हो जाएगा आपका, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, तो बॉक्स में क्या राइट कर देंगे, 99। सेम इज 75 प्लस 9, तो आप 9 काउंट करिएगा। ओके, 75 के बाद 9 तक काउंटिंग करना है, कितना हो 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, और बॉक्स में क्या राइट कर देंगे, 84। ओके, देन 56 में आपको 7 ऐड करना है, तो इसके लिए 7 लाइंस आप ड्रा कर लीजिएगा। ओके, और उसके बाद राइट करिएगा 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63 एंड बॉक्स में क्या राइट कर दीजिएगा, 63। नेक्स्ट है आपको 9 ऐड करना है 60 में, तो इसके लिए आपको 9 लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी। ओके, तो 60 के बाद काउंटिंग करेंगे तो 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 60, 69 और बॉक्स में क्या राइट कर देंगे, 69। ऐसे ही 53 में आपको क्या ऐड करना है, 8, तो इसके लिए आप 8 लाइन ड्रॉ करेंगे और 53 के बाद 8 तक काउंट करेंगे, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61 और 61 आप बॉक्स में राइट कर देंगे। ओके, तो देखिए यहाँ पे क्या, find the place holder, sorry filling the place holder आपको फिल करना है। तो यहाँ पे देखिए 10 20 है, 30 30 है, तो ये 10 10 का है डिफरेंस, तो टेंस आप यहाँ पे ऐड करिएगा। ओके, तो देखिए फर्स्ट में टेंस कितना है, 1 है, और सेकंड में कितना है टेंस आपका 2 है। तो 1 10 और 2 10 मिलके कितना हो जाएगा, 3 10। तो इस बॉक्स में आप कितना यहाँ पे राइट कर देंगे, 30। ओके, देन ऐसे ही सेकंड क्वेश्चन में थर्टी, अ, थ्री टेन और थ्री टेन, तो कितना टेन हो जाएगा, 6 10, तो आप यहाँ पे राइट कर देंगे 60, 6 10 का मतलब 60। थर्ड क्वेश्चन में 2 10 और 4 10 है, तो 2 10 और 4 10 मिलके कितना हो जाएगा, 6 10 मतलब 60। ओके, देन 3 10 एंड 4 10 कितना हो जाएगा, 7 10, that mean you will write here 70। Okay, next 1 10 and 3 10 कितना हो जाएगा, 4 10, तो आप राइट कर देंगे 40। नेक्स्ट अगेन आपका यहाँ पे 4 10 और 4 10 है तो कितना हो जाएगा, 8 10, दैट मीन 80। देन 2 10 और 5 10, 7 10, दैट मीन 70। एंड 3 10 एंड 6 10, 9 10 मतलब 90 and 5 10 and 5 10, that mean 10 10। Okay, that mean you can write, uh, here also 100। Okay, कितना हो जाएगा आपका ये 100, यहाँ पे भी आपका 100 ही आएगा, तो आप यहाँ पे 100 राइट कर दीजिए। ओके, नेक्स्ट, uh, 7 10 एंड 3 10 कितना हो जाएगा, 10 10, दैट मीन 100। तो यहाँ देखिए स्टूडेंट्स क्या है, add the following using expanded form. Okay, expanded form में करके आपको ऐड करना, तो पहले से ऐड है, मैं आपको एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। तो यहाँ देखिए कितना है, 25 और कितना है 13, तो 25 में 10 कितना है 2, तो यहाँ पे आप राइट कर दिए 2, और 1 कितना है 5, तो यहाँ पे इस बॉक्स में आपने राइट कर दिया 5। देन 13 में 10 कितना है 1, तो 1 राइट कर दिया, और 1 कितना है 3, तो इस बॉक्स में आपने 3 राइट कर दिया। तो 5 3 कितना हो जाएगा ये आपका 8, तो यहाँ पे आप कितना राइट कर दीजिएगा 8, और 2 1 कितना होता है 3, तो यहाँ पे आप राइट कर दीजिएगा 3। अब 3 10 और 8 1 कितना हो जाएगा 38, तो यहाँ पे आप कितना राइट करेंगे 38। ऐसे ही सेकंड क्वेश्चन में 34 में आपका 10 कितना हो जाएगा 3, और वंस कितना हो जाएगा 4, ओके, 43 में टेंस कितना हो जाएगा 4, तो यहाँ पे आप राइट करेंगे 4 और वंस कितना है 3, तो यहाँ पे आप राइट कर दीजिएगा 3। अब वंस वंस ऐड कर दीजिए और टेंस टेंस ऐड कर लीजिए, तो 4 और 3 कितना हो जाएगा 7, तो इस बॉक्स में आप राइट करेंगे 7 और यहाँ पे 4 3 कितना 7, तो 7 टेंस और 7 वंस मिलके कितना हो जाएगा 77, तो यहाँ पे आप क्या राइट कर देंगे 77। समझ में आ रहा होगा मुझे लग रहा है। ओके, चलिए एक क्वेश्चन और बताता हूँ आपको। यहाँ 67 है, तो 67 में टेंस कितना है 6, तो यहाँ पे आप 6 टेंस राइट कर दीजिएगा और वंस कितना है 7, तो यहाँ पे आप 7 राइट कर दीजिए। अगेन आपका 11 में, अ, टेंस कितना है 1, तो आप 1 राइट कर दीजिए और 1 कितना है 1, तो 1 ही राइट करेंगे। 7 1 कितना हो जाएगा आपका ये 8 और 6 1 कितना हो जाएगा 7, तो 7 टेंस और 8 वंस कितना हो जाएगा 78, तो इस बॉक्स में आप कितना राइट कर देंगे 78। ऐसे ही आपके ये अदर क्वेश्चंस भी हो जाएंगे। ओके, तो आप खुद सॉल्व करिएगा और इस वीडियो से अपने आंसर को मैच कर लीजिएगा। देन यहाँ पे भी देखिए क्या है, ऐड द फॉलोइंग आपको ऐड करना है, तो मैंने पहले से राइट कर लिया है। तो कितना है 36 और 13, तो 36 में टेंस कितना है 3 और वंस कितना है 6, ऐसे 13 में आपका टेंस कितना है 1 और वंस कितना है 3, तो 6 3 यहाँ पे कितना हो जाएगा 9 और 3 1 कितना 4, तो आपका कितना हो जाएगा 49। ओके, यहाँ 53, तो 53, अ, टेंस पे आप कितना राइट करेंगे 5 और वंस पे कितना राइट करेंगे 3, और 16 में 10 कितना है 1 और वंस कितना है 6। अब 6 3 आप ऐड करेंगे कितना आएगा 9। ओके, और 5 1 कितना 6, तो कितना हो जाएगा आपका ये 69। ऐसी थर्ड क्वेश्चन देखिए, ये वाला 62 है, तो इसमें 6 क्या है 10 है, तो 10 पे आप कितना राइट कर दिए 6 और वंस पे कितना राइट कर दिए 2। और यहाँ देखिए 22 में टेंस कितना है 2 और वंस भी कितना है आपका 2 ही है, तो यहाँ पे 2 राइट कर दिया 2 2 4 और ये 6 2 आपका कितना है 8, तो मिला के कितना हो जाएगा 84। ओके, ऐसे आपकी ये अदर क्वेश्चंस भी सॉल्व हो जाएंगे। देन एट द फॉलोइंग आपको यहाँ प्लस करना है, तो 6 और 3, 6 और 3 कितना हो जाएगा 9, ऐसे 2 2 कितना हो जाएगा 4। ओके, देन 7 2 9 और 2 2 4। ओके, देन यहाँ 4, इस क्वेश्चन में देखिए 4 5 9 6 2 8, ऐसे यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में 4 3 7 और 4 4 8। ओके, देन 4 1 5 4 3 7। ओके, यहाँ 4 और 5 कितना हो जाएगा 4 5 9 और 7 1 कितना हो जाएगा 8। ओके, देन इस क्वेश्चन में देखिए एट वन नाइन और वन एट भी कितना होता है नाइन, नाइन्टी नाइन। यहाँ एट और जीरो कितना हो जाएगा एट और फाइव टू कितना हो जाएगा सेवन, सेवेंटी एट। ऐसे इस क्वेश्चन में देखिए नाइन और जीरो कितना हो जाएगा नाइन, फाइव और वन कितना हो जाएगा सिक्स। Addition आपको सीखना पड़ेगा, काउंटिंग थोड़ी सी फास्ट रहेगी तो आप भी मेरे तरीके से फास्ट कर सकते हैं। ओके, थ्री टू कितना हो जाएगा फाइव और सेवन टू कितना हो जाएगा आपका nine. Okay, write the correct number in the box. तो यहाँ पे देखिए बॉक्स बने हुए हैं और पहले से फिल है, लेकिन कैसे फिल होता है आपको बताता हूँ। बहुत इजी, कुछ भी नहीं करना आपको प्लस। तो देखिए पहले आप इस क्वेश्चन में देखिए, जो मैं सर्किल कर रहा हूँ इसमें देखिए, यहाँ देखिए कितना लेफ्ट साइड में 18 है और 17 है और राइट साइड में क्या है 17 और यहाँ पे बॉक्स बना है आपकी बुक में कुछ भी नहीं यहाँ पे राइट है। तो जो लेफ्ट साइड में होता है वही चीज राइट साइड में भी होना चाहिए। तो लेफ्ट साइड में 18 और 17 है, लेकिन राइट साइड में केवल आपका 17 है। ये जो बॉक्स बना है खाली है आपकी बुक में, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 18। ऐसे सेकंड क्वेश्चन में देखिए, इस वाले में लेफ्ट साइड में क्या है 24 और 56 है, जबकि राइट साइड में सिर्फ 56 है, तो ये 24 नहीं है ये वाला, तो यहाँ पे इस बॉक्स में आपका कितना हो जाएगा 24। ऐसी थर्ड क्वेश्चन में भी है, लेफ्ट साइड में क्या है 62 15, लेकिन राइट साइड में सिर्फ 15 है, तो बॉक्स में क्या आ जाएगा आपका 62 आ जाएगा। ओके, यहाँ पे आप क्या राइट कर देंगे इस बॉक्स में 62। फोर्थ नंबर देखिए 12 और 60 है लेफ्ट साइड, राइट साइड में क्या है 60 है केवल, तो यहाँ पे इस बॉक्स में क्या आ जाएगा 12, क्योंकि 12 तो दिया नहीं है। ओके, यही प्रोसेस आपका यहाँ पे भी है। ओके, 22 और 55 लेफ्ट साइड में है, राइट साइड में यहाँ पे क्या 22 और ये वाला बॉक्स आपका ब्लैंक है बुक में, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 55। ऐसे ही आपके ये अदर क्वेश्चंस भी हैं। Okay, then next question number 4 है, तो आपको यहाँ पे क्या करना है ऐड करना है। तो थोड़ा सा यहाँ पे ऐड का प्रोसेस दूसरा है। देखिए पहले क्या किया गया, यहाँ पे 2 और 3 को एक ब्रैकेट में ले लिया गया। ओके, एक बॉक्स में 2 3, अब ये 2 और 3 अगर आप ऐड करेंगे कितना हो जाएगा 5, और यहाँ पे 1 है ही है। अब ये 1 और 5 कितना मिलके हो जाएगा 6, तो इस वाले बॉक्स में आप राइट कर देंगे 6। ऐसे यहाँ पे 5 और ये 2 और ये 2 एक बॉक्स में राइट किया, 2 2 कितना हो जाएगा 4, यहाँ पे आपने राइट किया 4। अब ये 5 और 4 काउंट करेंगे तो कितना हो जाएगा 9। देन यहाँ पे 6 और 11 आपको वन बॉक्स में करना, तो 6 और 11 ऐड करेंगे कितना मिलेगा आपको 17, और यहाँ कितना है 12। तो यहाँ देखिए 7 और ये 2 कितना हो जाएगा 9, तो इस बॉक्स में यहाँ पे राइट किया 9 और 1 और 1 कितना हो जाएगा 2, तो यहाँ पे आपने राइट कर दिया 2। ऐसे यहाँ 20 और 15 एक बॉक्स में राइट कर दिया और 32 आपका सेपरेट है। 20 में 15 अगर ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा आपको 35 और यहाँ पे कितना 32। अब 35 और 32 अगर आप ऐड करेंगे तो आपको क्या मिलेगा 67। ओके, अगर प्रॉब्लम होती तो ऐसे आप हॉरिजॉन्टल राइट कर लीजिएगा, सॉरी वर्टिकली राइट कर लीजिएगा 32 एंड 35, ऊपर मैं राइट करके बता रहा हूँ 5 2 7 और 3 3 6, ऐसे भी आप कर सकते हैं रफ में, ओके, बुक में नहीं। नेक्स्ट यहाँ पे भी आपका यही प्रोसेस है, तो आप खुद करिएगा और मेरी वीडियो से अपने आंसर को मैच करिएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे आपका Seema has 12 pencil and Prerna gives her 14 more pencil. Seema के पास 12 पेंसिल थी और Prerna ने उसे 14 और पेंसिल दे दी। How many pencil does Seema have now? अब Seema के पास कितनी पेंसिल हो गई? तो मोर हो जाएगी, मोर के लिए क्या करेंगे प्लस, तो देखिए कैसे राइट करेंगे। Seema has 12 pencil and Prerna gives 14 pencil, तो now Seema has 12 plus 14, that mean 26 pencil. Okay, next Madan has 15 coins. Madan के पास 15 coins थे and his father give him 34 more coins, और उसके फादर ने उसे 34 coins और दे दिए। How many coins does he have now? अब उसके पास कितने हो गए, तो कैसे राइट करेंगे? Madan number of coins Madan has 15 and Madan's fathers give him 34 coins. तो so total number of coins that Madan has now, अब Madan के पास टोटल कितने coins हो जाएंगे, तो इसके लिए प्लस किया जाएगा 15 प्लस 34 और ऐड करेंगे तो कितना आएगा 49। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है there are 19 boys in the first row. First row में कितने बॉयज हैं 19 and 40 boys in the second row, और सेकेंड रो में कितने 40 बॉयज हैं। How many boys are there in the two rows, दोनों रोज में मिला के टोटल कितने बॉयज हैं। तो इन द फर्स्ट रो, ये यहाँ पे रो हो जाएगा, रॉन्ग लिखा है, row there are 19 boys and in the second row there are 40 boys. Okay, तो total number of boys in the two rows equal to 40 plus 90। अब आप ऐड करेंगे कितना हो जाएगा 59। ओके, नंबर 4 है आई हैव 43 rupees, मेरे पास 43 rupees है and my father gives me 36 more rupees, और मेरे फादर ने 36 rupees और मुझे दे दिए। How many rupees have I now, अब मेरे पास कितने rupees हो गए, तो मोर हो जाएंगे, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, प्लस करना पड़ेगा, लेकिन राइट कैसे करेंगे।
I have now 43, uh, 43 rupees and my father give me 36 rupees. So total number of rupees that I have now equal to 43 plus 36 equal to 79. Next uh, question है, Amar gets 54 marks in a test. Amar के एक test में 54 marks थे एंड Nupur के कितने मार्क्स थे? 45 marks थे। Find the sum of the marks obtained by Amar and Nupur. तो यहाँ पे साफ-साफ कह रहा है कि दोनों के मार्क्स का सम आपको बताना है। ओके, तो यहाँ पे Amar gets 54 marks and Nupur gets 45 marks. Okay, तो total marks obtained by Amar and Nupur 54 plus 45, that mean equal to 99. Next question है, there are 36 chair in a classroom. एक classroom में 36 चेयर है and 63 chair in other classroom, और दूसरे classroom में, अ, 63 चेयर है। How many chairs are there in both the classroom? दोनों classroom की, अ, चेयर्स मिलाए तो कितनी चेयर्स हो जाएंगी? तो in one classroom there are 36 chairs and in other classroom there are 63 chairs. तो total numbers of chair in both the classroom equal to 36 plus 63. तो दोनों को ऐड करेंगे कितना हो जाएगा? 99. नेक्स्ट है, there are 51 boys and 36 girls in a school. एक school में 51 boys और 36 girls हैं। How many students are there in all in that school? उस school में कितने टोटल स्टूडेंट हैं? तो इसके लिए प्लस करना पड़ेगा आपको। और हाँ, अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे मैं जब भी वीडियो बनाऊं तो आपको पता चले। ओके, नंबर ऑफ बॉयज कितने हैं? 51 एंड नंबर ऑफ गर्ल्स कितने हैं? 36। So total number of student equal to 51 plus 36, और अगर आप ऐड करेंगे 51 और 36 को तो आपको क्या मिलेगा? 87। Then question number 8, there are 72 pencil in one packet. एक पैकेट में 72 pencil है and 26 pencil in another packet, और दूसरे पैकेट में कितना है? 26 pencil है। Find the total number of pencil in the two packets. इन दोनों पैकेट्स मिला के टोटल कितनी pencils हैं? तो इसके लिए भी प्लस करना पड़ेगा। तो कैसे राइट करेंगे? In one packet there are 72 pencils and in another packet there are 26 pencil. Therefore the total number of pencil in the two packets equal to 72 plus 26, और प्लस करते हैं तो कितना मिल जाएगा आपको? 98। Okay students.